यह बहराल एक बड़ी खबर है इसे बीच, एक्टर एजास खान मुंबई में गिरफतार हुए NCB ने आज सुभा एजास खान को गिरफतार किया है, आज एजास खान को NDPS कोर्ट में पेश किया जाएगा शादाब बटाटा की ड्रग गैंक से जुड़े होने का शक है, कलेपोर्ट से एजास को हिरासत में लिया गया था आपको बता दे NCB लगाता ड्रग मामली की जाच को आगे बढ़ाते हुए, उन तमाम बड़े चेहरों को भी रडार पर ले चुकी है जिनका पैडलर के जरीए या फिर किसी और सोस के जरीए नाम सामने आया हो क्योंकि शादाब बटाटा की गिरफ्तारी के बाद से ये कहा जा रहा था कि बहुत बड़े खुलासे हो सकते हैं और वो नाम भी सामने आएंगे जो इस पूरे ड्रक्स इंडिकेट में इस पूरे राकेट में शामिल है एजास खान का नाम सामने आया ऐसी खबर थी और एजास खान को एयरपोर्ट से आज सुभा NCB ने गिरफ्तार किया जिसे NDPS कोर्ट में पेश किया जाएगा तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है कले आपोर्ट से एजास को हिरासत में लिया गया था आज NDPS कोर्ट में एजास को पेश किया जाना है और NCB एजास की कस्टडी मांगेगी कोर्ट में और अब ये देखना होगा कि एजास की मुश्किले बढ़ेंगी या फिर रहा असाथ होगी